केक बार की बात है, एक हलचल भरे पडोस में दो लड़के रहते थे, एक का नाम राहुल और दूसरे का नाम राजेश था, दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त थे, राहुल धनी परिवार से था, जबकि राजेश साधारन परिवार से था, लेकिन उनकी दोस्ती की कोई सीमा न दूसरी और राजेश अपने माता-पिता के साथ एक छोटे आरामदाएक घर में रहता था, उन्होंने महनत की और मामूली साधनों से अपना गुजारा किया, जीवन शैली में अंतर के बावजूद राहुल और राजेश के बीच एक अटूट बंधन था, विस्कूल के बा एक धूप भरी दोपहर में, अपने पसंदीदा पेड के नीचे बैठे हुए, राजेश राहुल की ओर मुडा और कहा, तुम्हें पता है, राहुल मुझे कभी-कभी आश्चर्य होता है, कि जो कुछ भी तुम चाहते हो, उसे पालेना कैसा होता है, राहुल ने मुस्कुर परिवारों और उनके सपनों के बारे में गहरी चर्चा होती थी, राहुल ने दुनिया में बदलाव लाने के अपने सपनों को साज़ा किया, जबकि राजेश ने अपने परिवार को बेहतर जीवन जीने में मदद करने की अपनी आकांग्शाओं के बारे में बताया, एक राहुल के घर में एक पुरानी अटारी की खोज करते समय, उनकी नजर बचपन के खिलोनों और खेलों से भरे एक पुराने बकसे पर पड़ी। जैसे ही उन्होंने एक साथ बिताए अंगिनत घंटों की मौज मस्ती को याद किया, उन्हें एहसास हुआ कि उनकी दोस्ती उनके लिए सबसे बड़ा खजाना थी। साल बीटते गए और राहुल और राजेश बड़े होते गए। राहुल का पारिवारिक व्यवसाय फलता फूलता रहा और राजेश के परिवार ने भी अच्छे दिन देखे। उनकी दोस्ती हमेशा की तरह मजबूत बनी रही। दोनों दोस्तों ने हाथों में हाथ डाल कर अपने दिलों में सपने और अतीत के साथ जीवन की अपनी यात्रा जारी रखी जिसकी जगह कोई भी दौलत कभी नहीं ले सकती।